एलो एवरीवन वलकम बैक टू माई चैनल कैसे हो आप लोग कमेंट्स करके जरूर बताईएगा और किसकिस ने भिंडी का चोखा खाया है मुझे जरूर बताना तो आद में आपके साथ भिंडी का मेजिंग और टेस्टी सा सिंपल सा चोखा की रसिपी शियर करने जा रही हू एक बार आप जरूर बनाके देखना आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगा और गर्मियों के लिए तो बहुत ज्यादा मज़ेदा रसिपी है अगर आप हेल्दी खाना चाहते हो तो चलिए फटाफट से हम बिंडी का ये चूखा की रसिपी देखते हैं और रसिपी पुर जादूंगे देन हम इसे रोस्ट करेंगे और ट्रस्ट में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है बिंडी के चुखे का पर जो ट्राइब करिएगा और हम सब को धेदे कम हीट पे फ्राइब कर लेंगे तीन से चार मिनट लग जाता है इसे फ्राइब होने के लिए ठीक है सब क हम उलट उलट करके फ्राइब कर लेंगे तो मिर्ची जल्दी फ्राइब हो जाते है तो आप इसे निकाल लीजेगा इसे जारा दिर मत रखेगा और यह देखिए अच्छा सा इसमें कलर भी आ गया है अच्छा से रोस्ट हो गई है और लैसुन हमारा हो रहा है भिंडी भी ह अच्छा से रोस्ट हो गई है इसी तरह के से हमें चाहिए और यह अच्छा सॉफ्ट ही हो गई है तो चलिए वह इसका चोखा लगाते हैं सबको हम निकाल लेते हैं और मैंने मिर्ची और यह प्याली निकाल लिया था यह देखिए तो यह देखिए हमारा देखिए टमाट्रों को भी छिल लिया लेसुन भी अच्छा च्छिला गया मिर्ची भी डोस्ट हो गई हिंदी भी डोस्ट हो गया अभी जो टीप है इसको हम निकाल लेंगे चोखा लगाते समय और इधर प्याज भी देखिए मैंने कट करके रख ल लगाते हैं तो यह देखिए मैंने इसमें लेसुन हरीमिच नमक डाल दिया है और आपके अस पत्थर वाला हो ना तो और अथी इसमें चोखा बनती है यह बना सकते हो बट इसी में आप करिए का बहुत अच्छा टेस्ट आता है तो इसे हमें पूट लेना है मिर्च को लेस का दो और टेस्टी तो लेगा अब इसमीMत혁 डूंगा तो म 1997 मैंने चृत कर दोस्कly दो की अच्छा लगतता है तो इसो में चम्ड मजेह आएगा या फिर यहाप को खोगी आवे इस्को बना कि जादेना मुट नहीं हम कुट लेंगे तो चोट नहीं होता है अच्छा तो चलिए भींदी भी हम एड करेंगे इसमें लेंगे बिंदी का जो इसे हमें कट कर देना है और इसमें हम कट करके डाल देंगे बहुत इसली कट हो जाएगा इसी तरह से हम सारी भींदियों को इसमें एड कर लेंगे कि इसमें मैस कर लेंगे अच्छे मैस हो गया इसमें अब हमको एड करना है थोड़ा सा सर्सो का टेल कोई जोखा हो अचार हो उसमें जादा अच्छा लगता है और इसके वाद हम डाल देंगे इसमें प्याच जितना आपको खाना है आप चाहो तो निम्बू भी डाल सकते हो तीक है यह मैंने डाल देंगे इस पर सॉल्ट मने डाला भी था थोड़ा सा लेकिन और एड करें क्योंकि हमने और थीज़े आड की है उसके बाद हमको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है अब इसकी जॉट नहीं हमें क्योंकि जो हमें कि इस राए है ना में तो पानी आ रहा है मैं आपको डिश़र्ट करके निकाल के दिखाते हूं कितना अच्छा यह भींडी का चोखा बनता है ठीक है मैं निकाल के दिखाती हूं आपको वह स्कुष्ट यह देखिए हमारा यमी सा बिन्दी का चूखा रेडी हो गया है अगर आपने नहीं बनाया जोग ट्राइए करेगा रेसिपी कैसी लगी जोग बताइएगा कर फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ थेंक यू सो मच फ़ वाचिंग माई वीडियो बाई बाई